दिल्ली में लगातार बढ़ते प्रदूषण के बीच मौसम विभाग ने थोड़ी राहत की खबर दी है। दरअसल दिल्ली एनसीआर में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के चलते हवा की गति में तेजी आएगी, जिससे प्रदूषण का स्तर घट सकता है। हवा में प्रदूषक तत्वों में कमी होने से लोगों को जहरीली हवा से थोड़ी राहत मिल सकती है। 6 नवंबर को न्यूनतम तापमान इस मौसम का सामान्य से दो डिग्री कम रहा है। इससे पहले सीजन का सबसे ठंडा दिन 28 अक्टूबर को था, जब न्यूनतम तापमान 14.3 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था। मौसम विभाग के मुताबिक ऐसा उत्तर पश्चिमी हवा की दिशा में अचानक बदलाव के कारण हुआ है। हवा में बदलाव की वजह से दिल्ली में बीती रात तापमान में गिरावट आई है। मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली के कई इलाकों में दिवाली के बाद बारिश के आसार हैं। इसी के साथ दिवाली के बाद भी प्रदूषण में थोड़ी राहत की उम्मीद जताई जा रही है। साथ ही 9 नवंबर को भी दिल्ली में कुछ जगहों पर बूंदाबांदी देखने को मिल सकती है। दिल्ली में न्यूनतम तापमान गिरकर 13.5 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया है। यही वजह है कि सोमवार इस सीजन में अब तक का सबसे ठंडा दिन साबित हुआ है। IMD के मुताबिक दिल्ली की हवा की दिशा पहले ही दक्षिण पूर्वी हो गई है, जिससे दिल्ली में नमी आएगी और तापमान में मामूली गिरावट होगी। IMD के मौसम वैज्ञानिक कुलदीप श्रीवास्तव के अनुसार एक पश्चिम विक्षोभ उत्तर पश्चिम भारत की ओर आ रहा है, इससे हवा की दिशा में बदलाव आया है। अब अगले कुछ दिनों में हवा की दिशा परिवर्तनशील रहेगी, जो दक्षिण पूर्वी, पश्चिमी और उत्तर पश्चिमी के बीच बदलती रहेगी। दिल्ली का तापमान एक बार फिर बढ़ सकता है। 10 नवंबर तक लगभग 17 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच सकता है ये तापमान। वहीं 11 नवंबर से ही उत्तर पश्चिमी हवा की वापसी की भी उम्मीद है। दिल्ली में मंगलवार की सुबह प्रदूषण के स्तर में मामूली गिरावट दर्ज की गई है और लगातार पाँच दिन वायु गुणवत्ता गंभीर श्रेणी में रहने के बाद बहुत खराब श्रेणी में दर्ज की गई है। दिल्ली में वायु गुणवत्ता सूचकांकन यानी कि aqi level तीन सौ चौरानवे दर्ज किया गया है, जबकि सोमवार शाम चार बजे aqi चार सौ इक्कीस दर्ज किया गया था। प्रदूषण के स्तर में मामूली गिरावट आने के बावजूद पीएम दो दशमलव पाँच की सांद्रता ये डब्ल्यू एच ओ द्वारा निर्धारित स्वास्थ्य सीमा से 30 से 40 गुना अधिक है। पड़ोसी हरियाणा, राजस्थान और उत्तर प्रदेश के कई शहरों में भी हानिकारक वायु गुणवत्ता दर्ज की गई है। गाजियाबाद में aqi level तीन सौ अड़तीस, गुरुग्राम में तीन सौ चौंसठ, नोएडा में तीन सौ अड़तालीस, ग्रेटर नोएडा में तीन सौ उनतालीस और फरीदाबाद में तीन सौ बयासी दर्ज किया गया है। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए बने रहिए inkhabar पर।